Hey guys, welcome to Digital Shaquib. इस वीडियो में हम कुछ एक इंटरेस्टिंग चीज़ सीखेंगे, बेसिक्स ऑफ email marketing क्या होता है। Email marketing, अगर आपको, अगर आप ऑनलाइन बिजनेस कुछ भी कर रहे हो तो email marketing आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप नहीं कर रहे हो तो आप बेवकूफ़ी कर रहे हो। Email marketing का बेसिक पे आज हम डिस्कस करेंगे कि कौन सा प्लगइन और उसका बेसिक हम आइडिया भी लेंगे कि कैसे हम email marketing कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम जो प्लगइन यूज करेंगे उसका नाम है FluentCRM। ये one of the finest, one of the cheapest plugin है आपको email marketing करने के लिए। और भी मार्केट में बहुत सारे ऑप्शन है जैसे ऑप्टिन मॉन्स्टर, ये सेंड इन ब्लू, ये सब बहुत एक्सपेंसिव है, बहुत ज़्यादा। आपके लिए FluentCRM one of the best custom relationship management software या प्लगइन है। उसके साथ मैं जो यूज़ करूंगा फॉर्म्स के लिए fluentforms यूज़ करूंगा। क्यों? क्योंकि ऑब्वियसली सेम कंपनी का है तो कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छा होगा। तो आज हम एक बेसिक चीज करेंगे कि एक फॉर्म क्रिएट करेंगे, उसका लीड को, lead generation form, opt in form जिसको बोलते हैं, वो क्रिएट करेंगे और उससे हम एक लिस्ट में उसे ऐड करेंगे उस कॉन्टैक्ट को, और उस लिस्ट से हम चाहेंगे कि वो email marketing करे, उसको ईमेल भेज सके या फिर हम उसको ऑटोमेट कर सके, ऑटोमेशन में डाल सके कि हर थोड़े दिन पे उसको क्या ईमेल जाएगा। तो इसका बेसिक करने के लिए हम दो प्लगइन इंस्टॉल करेंगे। एक तो FluentCRM, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आपको ये भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा कि कैसे आप इसको एकदम चीप प्राइस पे ले सकते हो। ये दोनों प्लगइन जब हम इंस्टॉल कर लेंगे, FluentCRM और fluentforms Pro, दोनों हमें इंस्टॉल कर लेना है। अब मेरा मान लो फ्रंट एंड में ये एक वेबसाइट है जो Elementor पे बना हुआ है, तो मैं इसे एडिट विथ Elementor कर दूं और सिंपली हमें क्या करना है, जब तक इन द मीन टाइम क्या करते हैं ना, हम एक फॉर्म क्रिएट करेंगे जिसका हम एक कॉन्टैक्ट लीड को लेंगे, एक लिस्ट में ऐड करेंगे और उस लिस्ट को हम ईमेल भेज सके। बस ये सिंपल प्रोसेस है। तो सबसे पहले FluentCRM में आपको कुछ एड ऑन्स इंस्टॉल कर लेना है जिसका नाम है, जैसे मेरा ऑलरेडी इंस्टॉल है fluentforms का एड ऑन, ये आपको fluentforms और इसको कनेक्ट करेगा। फ्लुएंट SMTP मैंने किया हुआ है। अगर आप SMTP सर्विस जैसे Amazon SES ये सब यूज करना चाहो तो उसके लिए मैं यूज करता हूँ फ्लुएंट SMTP, डायरेक्ट आपका कॉन्फ़िगर कर देगा, बहुत ही ईजिली, बहुत ही ईजिली कर देगा, करेक्ट। अब मान लो कि मुझे यहाँ पे एक फॉर्म लास्ट में ऐड करना है, वैसे तो ऑप्ट इन फॉर्म, चलो मैं दूसरा पेज दिखाता हूँ जहाँ पे मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ। तो मैं जाऊंगा पेजेस में ये मेरा एक रेस्टोरेंट है, उसके लिए मैं यूज़ करता हूँ। तो ये जो कूपन लैंडिंग पेज है, इसे मैं एक बार आपको व्यू करके दिखा देता हूँ। मैंने ये पेज क्रिएट किया हुआ है और 20% ऑफ दे रहा हूँ फर्स्ट ऑर्डर पे, और first name, last name, mobile number, email address मैं लेके 20% ऑफ का डिस्काउंट उन्हें मेल पे भेज रहा हूँ। तो अब आपको समझ में आ रहा होगा कि बेसिक आइडिया क्या है। ये फॉर्म भी मैंने आपका जो है इस टाइप का मुझे कोई फॉर्म बनाना है, तो मैं क्या करूंगा, सबसे पहले FluentForms फॉर्म, फॉर्म्स में जाऊंगा और एक फॉर्म मेरा क्रिएट है, मैं आपको बेसिक से दिखा देता हूं कि ऐड न्यू फॉर्म। अब कुछ टेम्पलेट्स रेडीमेड है, मैं न्यू फॉर्म ब्लैंक फॉर्म से क्रिएट करके आपको बताना चाहूंगा। फॉर्म सक्सेसफुली क्रिएटेड। सबसे पहले तो इसका नाम चेंज कर दे, इसका नाम दे देते हैं डेमो, अयो डेमो ऑप्टिन, ऐसा कुछ नाम दे देते हैं, रीनेम। अब हम यहाँ पे सबमिट बटन है, उसके ऊपर सबसे पहले name fields, first name, last name और ईमेल एड्रेस। मुझे सिर्फ मान लो ये दो चीज़ चाहिए यूज़र का, और तो मैं अब इस पर क्लिक करके इसके सब सेटिंग्स देख सकता हूँ। नेम क्या लिखना है, फर्स्ट नेम, मिडिल नेम चाहिए आपको, इसके पोजीशन एडवांस में ये सब ऑप्शन है, कंडीशनल लॉजिक आप करना चाहो, और ईमेल में ईमेल भी है यहाँ पे। ये जो रिक्वायर्ड है इसे यस कर देते हैं, आ, कोई मतलब नहीं है, नाम तो चाहिए ही। सेव फॉर्म कर देते हैं। जस्ट एक सिंपल सा आपको आ, ये करना है। मैंने जैसा आपको बताया, आपको एड ऑन्स में ये वाला FluentForms का एड ऑन जो है आपको इंस्टॉल रखना है। इसे आप, मेरा व्यू सेटिंग्स दिखा रहा है, आपका इंस्टॉल दिखाएगा, इस तरीके से आप इंस्टॉल कर लेना। उसके बाद हम एक लिस्ट सबसे पहले ना कॉन्टैक्ट्स के लिए, कॉन्टैक्ट्स में अगर आप जाओगे तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है वो है लिस्ट। तो कॉन्टैक्ट्स में देखो लिस्ट एक ऑप्शन आया ऊपर में। ये लिस्ट जो है ना, मतलब कोई भी लीड या लिया आपने, कुछ भी लिया, आप उसको एक लिस्ट में समझ रहे हो, एक आपका लिस्ट होना चाहिए हर एक चीज का। आप अलग अलग लिस्ट बना सकते हो। तो मान लो मैं एक लिस्ट बना लेता हूँ, क्रिएट लिस्ट, और इस लिस्ट का है मेरा ऑप्ट इन लिस्ट, माने जो भी ऑप्ट इन करेगा उसका लिस्ट मैं बना रहा हूँ। स्लग ठीक है, सबटाइटल क्रिएट, मतलब जो भी मेरा वो फॉर्म जो हमने क्रिएट किया है उसे फॉर्म फिलअप करेगा तो वो मैं चाहूंगा कि ये लिस्ट में ऐड हो जाए, करेक्ट। अभी ये लिस्ट खाली है। ये लिस्ट जब हमने क्रिएट कर दिया, अब हमें चाहिए कि मैं FluentForms में जो फॉर्म्स क्रिएट किया हूं उसे FluentCRM से इंटीग्रेट करूं। FluentCRM से कैसे इंटीग्रेट होगा, तो ये हमारा फॉर्म था, इसके सेटिंग्स में जाएंगे, ये ऑप्शन है marketing and CRM integration, add new integration. अब कौन सा है मेरा जो एड ऑन है, अगर आपका कोई और एड ऑन रहेगा तो ये दिख जाएगा आपको। तो FluentCRM से इंटीग्रेट करते हैं। अब इसका कुछ नाम देते हैं, फीड नेम, तो डेमो ऑप्ट इन integration, ऐसा कुछ। कौन सा लिस्ट में डालेंगे, तो ऑप्ट इन लिस्ट में जो भी लिस्ट आपका क्रिएट होगा, ये कंपलसरी है इसलिए मैंने लिस्ट पहले क्रिएट किया। अब मुझे फॉर्म को ना मैप करना है, तो ईमेल एड्रेस में क्या होगा, ईमेल फील्ड होगा। फर्स्ट नेम में क्या होगा, यहाँ पे क्लिक करो, फर्स्ट नेम होगा। लास्ट नेम में क्या होगा, तो लास्ट नेम होगा, और फुल नेम अपने से ले लेगा, फुल नेम उससे ले लेगा। अदर फील्ड अगर आपने कुछ क्रिएट किया है, skip if contact already exist, दो बार तीन बार कोई भर रहा है अगर ऑलरेडी तो स्किप कर सकते हैं। रिमूव कॉन्टैक्ट टैक्स, ये सब कर सकते हैं। सेव फीड कर देते हैं सिंपली। अब हम जो है अगर fluentforms में, FluentCRM में फॉर्म्स में जाएंगे तो ये वाला फॉर्म हमें दिखना चाहिए, क्योंकि अब हमने इंटीग्रेट कर दिया, वो वाले फॉर्म को FluentCRM में ला दिया, तो ये वाला आपको ऑप्ट इन दिख रहा है, करेक्ट। तो अब हमें क्या चाहिए, हम एक ऑटोमेशन क्रिएट करें जिससे जैसे ही हमारा कोई फॉर्म फिलअप हो, जैसे ये मैंने किया हुआ है, देखो जैसे ही कूपन मेल ऑटोमेशन है, न्यू फॉर्म सबमिशन, कोई भी न्यू फॉर्म सबमिशन हो रहा है तो उसमें हम क्या करेंगे, अप्लाई लिस्ट करेंगे। तो मैं आपको बेसिक से दिखा देता हूं, क्रिएट अ न्यू ऑटोमेशन, ठीक है। तो ऑप्ट इन ऑटोमेशन ऐसा हम कुछ नाम दे देते हैं। तो सबसे पहले न्यू फॉर्म, तो ये फनल, ये जो मेरा ट्रिगर होगा वो कब होगा, जब एक कोई भी न्यू फॉर्म सबमिट होगा। तो new form submission fluent form से, ये फ्लुएंट फॉर्म से ही आप कर सकते हो, इसलिए मैं प्रेफर करता हूँ fluentforms को यूज करना। तो ऑटोमेशन नेम ये हो गया, सेलेक्ट योर फॉर्म, तो हम जो डेमो ऑप्ट इन बनाए हैं इसमें फील्ड मैप करना है आपको, first name, first name, last name, last name, email, email, field map कर दिया। और कोई फील्ड है अगर, subscription, subscribe, only once per contact, save settings. तो एक मेरा जब भी फॉर्म फिलअप हुआ तो अब क्या होगा, हम ऑटोमेशन बना रहे हैं, तो इसे हम करेंगे ऐड एक्शन। क्या एक्शन ऐड करें, apply list, add contact to the selected list. जब भी कोई फॉर्म फिलअप होगा तो हम अप्लाई लिस्ट करेंगे, ठीक है। तो लिस्ट कौन सा होगा, opt in list, correct. Save settings कर देते हैं। तो मतलब अब ये ऑटोमेशन समझो, किसी ने फॉर्म सबमिट किया फर्स्ट स्टेप में, उसे हमने लिस्ट में डाल दिया। कौन से लिस्ट में डाल दिया, ऑप्ट इन लिस्ट में डाल दिया, ठीक है। अब हमें चाहिए कि हम उसे एक ईमेल भेजें कूपन का। अब आप सीक्वेंस भी भेज सकते हो, जो कि मैं आपको कुछ आगे वीडियोस में बताऊंगा। Let's not complicate things. तो अभी मैं क्या करता हूं, email, तो सेंड कस्टम ईमेल, आप सीक्वेंस में ईमेल भेज सकते हो बहुत सारे, या कैंपेन अगर आपने तैयार किया हुआ है यहाँ से तो आप कैंपेन ईमेल भेज सकते हो। मैं जस्ट एक सिंपल कस्टम ईमेल भेजूंगा उसको। For example send custom, send to the contact, email subject क्या दूं मैं, ईमेल सब्जेक्ट मैं दूंगा कूपन कोड, ऐसा कुछ अगर मैं जो भी आपको देना है। प्री हेडर आप कुछ ऐड कर सकते हो, नुसरत जो मेरे रेस्टोरेंट का नाम है, और स्टार्ट राइटिंग हेयर, आप टेम्पलेट इंपोर्ट कर सकते हो, ठीक है, प्लेन सेंटर्ड, प्लेन लेफ्ट, ऐसा कुछ। तो विजुअल एडिटर, ये वाला, ये वाला, जैसा भी आपको पसंद है। तो मैं जस्ट टेम्पलेट एक सेलेक्ट कर लेता हूँ सिंपल सा। अब ये हमारा टेम्पलेट हुआ, इसमें आप सब कुछ चेंज कर पाओगे, नाम, ईमेल, कॉन्टैक्ट का फर्स्ट नेम, तो योर कूपन कोड आप ऐसा कुछ लिख के सबमिट या ऑर्डर नाउ ऐसा कुछ दे के आप यहाँ पे कंपनी डिटेल्स, आप हर चीज़ यहाँ क्लिक करके यहाँ चेंजेस कर सकते हो। सेव एंड क्लोज कर देते हैं इसको। अब ये हमारा टेम्पलेट हो गया। Schedule this email to a specific date, send customs. अब मैं आपको send a test, save settings कर देते हैं। सबसे पहले तो इसको सेटिंग्स करके हटा देते हैं। क्या हो गया, अटक गया ये, थोड़ा क्लोज करके फिर से करते हैं। हाँ ये हो गया, सेव सेटिंग्स हो गया, सेव सेटिंग्स। अब एक टेस्ट ईमेल देख के देखते हैं, shaquibmd@gmail.com पे सीक्वेंस सक्सेसफुली अपडेटेड, ठीक है। तो ये हमारा काम हो गया। अब मैं आपको एक टेस्ट ईमेल करके दिखाऊं, सेंड करते हैं, टेस्ट ईमेल सक्सेसफुली सेंड। तो मैं अपना ईमेल एक बार ओपन कर लेता हूं और चेक करता हूं कि ये ईमेल आया कि नहीं आया। मोर ऑल मेल, ये देखो ऑल मेल में टेस्ट कूपन कोड जो हमने इस टेम्पलेट सेलेक्ट किया था वो आ गया। तो मतलब ये तो हमने जस्ट एक टेस्ट ईमेल किया। अगर हम वो फॉर्म्स को दिखाना चाहें फ्रंट एंड पे तो किस तरीके से दिखाएंगे वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो हमारा जो फॉर्म्स है वो हमने FluentForms पे क्लियर किया, ऑल फॉर्म्स। इसका जो शॉर्ट कोड है डेमो ऑप्टिन का, इसे कॉपी कर लेता है, कॉपी हो गया। एडजस्ट जहां पे भी हमें जैसे एडिट विद Elementor, ये शॉर्ट कोड को पेस्ट कर देना है आपको।
इस शॉर्ट कोड को जैसे फाइव है, यहाँ पे आपको उसे पेस्ट कर देना है। शॉर्ट कोड विजिट करके आप यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप में दिखा देता हूँ। शॉर्ट कोड अगर आप Elementor में सर्च करोगे, यहाँ ड्रैग एंड ड्रॉप और उसे जस्ट पेस्ट कर दोगे। अब ये फॉर्म जो है आपका दिख रहा है यहाँ पे, इसका कलर वलर आप चेंज कर सकते हो। जस्ट एक बेसिक आइडिया मैं दे रहा हूँ कि email automation marketing कैसे होता है। अब जब इसे कोई भी फिल करेगा तो तीन चीजें होंगे। सबसे पहले क्या होगा, ऑटोमेशन में जाके देखें क्या होगा। सबसे पहले वो फॉर्म सबमिट होगा। सबमिट होने से सेकंड चीज होगा हमारा वो कॉन्टैक्ट जो है वो हमारा लिस्ट में ऐड होगा, ऑप्ट इन लिस्ट में, और उसे एक ईमेल जाएगा। तो इससे आप बेसिकली समझ सकते हो कि आप क्या-क्या कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, मैं इसके डिटेल में और भी बात करूंगा। Thank you so much for watching.